आज 25 दिसंबर है और पूरे जगत में, पूरी दुनिया में इसका तहलका मचा हुआ है। पूरे विश्व भर में लोग अलग अलग प्रकार से अलग अलग सांस्कृतिक कार्यक्रमों से अलग अलग चर्चेज में अलग अलग इंस्टीट्यूशन में क्रिसमस या बड़े दिन को मनाते हैं। ये एक ऐसा समय है जब चारों तरफ़ हवा की साए साए और ठंडी हवा बहती है। यदि आप अमेरिकन साइड में चले जाए तो वहाँ पूरा सफ़ेद चादर से घिरा हुआ स्नो मिलेगा। हमारे भारतवर्ष में कड़कड़ाते वाली ठंड <laughs> और जब मैं इसको बोल रहा हूँ तो मुझे खुद ठंडी लग रही है, ठीक है। और लोग अपने नए नए कपड़ों के साथ शॉपिंग के लिए मॉल्स में यहाँ वहाँ बच्चों के साथ मौज मस्ती करते हुए इधर उधर ठहाके मारते हुए हँसते हुए शॉपिंग करते हैं, ठीक है। और कई लोग विशेष करके जो विश्वासी हैं, मसीही लोग हैं, वे कैरल सिंगिंग के लिए या गाना गाने के लिए, मसीही गीत गाने के लिए जो यीशु मसीह के जन्मदिन के ऊपर मनाया जाता है, उसके बारे में मनाया जाता है, वो गाने को निकलते हैं। और साहब केक की तो भरमार है, अच्छे अच्छे खाने और नए कपड़े सब लोग बहुत पसंद करते हैं और इसमें कोई बुराई नहीं है, कोई बुराई नहीं है। हाँ, लेकिन हमें इतना ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि हमें याद रखना है कि हम बड़ा दिन या क्रिसमस क्यों मनाते हैं। ये 25 दिसंबर जो आता है हर साल, तो क्या विशेषताएँ हैं, क्या हमें ध्यान में देखना है? क्या हमारा बड़ा दिन या क्रिसमस सिर्फ यहीं तक सीमित हो? मेरे ख्याल में बाइबल इसके बारे में बहुत कुछ बताती है। मैं आ, कोशिश करता हूँ कि विशेष करके इन दिसंबर के महीने में आ, कई प्रकार के प्रोग्राम्स के द्वारा, कार्यक्रमों के द्वारा लोगों को प्रभु के बारे में बताऊँ, या लोग जब कोई मीटिंग अरेंज करते हैं तो वहाँ पर जा कर के इस क्रिसमस के बारे में दूसरों को बताओ। और विशेष करके अब ये सिर्फ ईसाइयों का त्यौहार नहीं रह गया, ये सब लोग मनाते हैं। हमारे देश में हर व्यक्ति मैरी क्रिसमस बोलता है, भाई केक खाइए और ये वो क्रिसमस केक, चाहे वो किसी भी जाति की क्यों ना हो, एक एक वो संस्कृति सा बन गया है। और जगह जगह लोग ये क्रिसमस फादर, सेंटा क्लॉज और पता नहीं क्या क्या ताम झाम लगा के रखते हैं। आप जानते हैं इसके बारे में, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। लेकिन क्रिसमस ये सब नहीं है, सिर्फ खुशी का त्यौहार है। लेकिन किस खुशी का, किस खुशी का, क्या है खुशी का? अरे साहब, चारों तरफ कोरोना वायरस का हाहाकार मचा हुआ है और जैसा कि आप जानते हैं एक और वायरस उसी का भाई बंदा आ गया है, अब उससे बचाव करना है। कई जगह पर गैदरिंग में रोक है कि आप मिल नहीं सकते हैं इतने इतने नंबर के अलावा, कोई मीटिंग में भी बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो और चारों तरफ देखते हैं तो घृणा है। हम्म, क्या ये गुड न्यूज़ है? बिल्कुल भी नहीं। कई लोग एक दूसरे को मार काट में लगे हुए हैं और कुछ पॉलिटिक्स की प्रॉब्लम है। ये क्या हो रहा है? पूरी दुनिया में एक प्रकार का कंफ्यूजन है और इसके बीच में हम क्या कह सकते हैं कि भाई ये खुशी का माहौल है। खुशी का माहौल तो गुड न्यूज़ तो दे सकता है, और गुड न्यूज़ या खुशी की बात ये है कि 2000 वर्ष पूर्व, जी हाँ, 2000 वर्ष पूर्व हमारे प्रभु यीशु मसीह का आगमन हुआ एक छोटे से गांव में। और जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, बढ़िया नीला कलर है और उसके जो यूसुफ और मरियम हैं वो बैठे हुए हैं, बीच में चरनी है और उस चरनी में हालांकि दिखाई नहीं दे रहा लेकिन प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। और बहुत अच्छा नीला जो कलर दिखाई दे रहा है वो रात की शांत वातावरण को प्रकट करता है। और फिर तारा उस घर के ऊपर या झोपड़ी के ऊपर आप देखेंगे तो तारा चमक रहा है और उसको एक क्रूस का निशान भी दिया गया है। तो ठीक है, अभी हम इसके बारे में बात करेंगे। और क्राइस्ट लिखा हुआ आया था, अर्थात मसीह और यीशु, यीशु के बारे में भी हम बात करेंगे। तो यीशु हमारा उद्धारकर्ता, ये गुड न्यूज़ है, ये गुड न्यूज़ है, ये शुभ संदेश है इस अंधकार भरी समाज में, इस अंधकार भरे लोगों के बीच में एक गुड न्यूज़ है, एक शुभ संदेश है जो मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। जी हाँ, अब प्रश्न ये उठता है कि यीशु मसीह का जन्म क्यों हुआ?
भाई, बहुत सारे लोग जन्म लेते हैं हम्म और कईयों का जन्म बड़े बड़े अस्पताल में होता है बड़े बड़े राजमहल में होता है, और हम देखते हैं खूब गाजा बाजा ये वो, और अगर लड़का हो तो भैया बल्ले बल्ले और भी ज़बरदस्त होता है है ना? लेकिन प्रभु यीशु मसीह का जन्म कहाँ हुआ? गौशाले में, जहाँ गाय, बैल, बकरियाँ और उसकी जो बदबू भी साथ में, गंदगी हो, मक्खी हो, पता नहीं क्या क्या। एक उद्धारकर्ता जन्मा झोपड़ी में, गौशाले में, चरनी में। क्या आपका जन्म हुआ ऐसा? <laughs> मैं नहीं सोचता हूँ कि हम में से किसी का ऐसा जन्म हुआ। लेकिन सोचने वाली बात है, पूरे सृष्टि का कर्ता धर्ता, पूरी सृष्टि को बनाने वाला, अर्थात प्रभु यीशु मसीह का शारीरिक रूप से जन्म लेना एक गौशाले में, एक चरनी में, ये थोड़ा सा अजीब सा नहीं लगता, बिल्कुल लगता है। लेकिन साहब, यही पुराने नियम में बात हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के जन्म के बारे में बात आती है। हम आगे बढ़ेंगे। जो कहानी शुरू होती है कि कैसे यूसुफ और मरियम की मंगनी तो हुई थी, लेकिन उनका विवाह अभी नहीं हुआ था। और मैं इसी से संबंधित आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ। मैं आपके लिए पढ़ूँगा मत्ती उसका पहला अध्याय और उसका 18 पद से 22 पद। अब यीशु मसीह का जन्म इस प्रकार से हुआ कि जब उसकी माता मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो पवित्र आत्मा की ओर से गर्भवती पाई गई। अतः उसके पति यूसुफ ने, जो धर्मी था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसके उसे चुपके से त्याग देने की मनसा की। जब वह इन बातों की सोच ही में था तो परमेश्वर का स्वर्गदूत उसे स्वप्न में दिखाई देकर कहने लगा, हे यूसुफ, दाऊद की संतान, तू अपनी पत्नी मरियम को अपने यहाँ से ले आने में मत डर, क्योंकि जो उसके गर्भ में है वह पवित्र आत्मा की ओर से है। वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा। यह सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभु ने भविष्यद्वक्ता द्वारा कहा गया था वह पूरा हो। और ये पुराने नियम में यशायाह करके किताब है, उसका सात और चौदह पद में हम देखते हैं। तो यहाँ पर देखा जाता है कि किस प्रकार से वह भविष्यवाणी पूरी हुई कि यीशु मसीह का जन्म एक कुंवारी मरियम से हुआ और वो पवित्र आत्मा के द्वारा गर्भवती हुई। पवित्र आत्मा के द्वारा इसलिए गर्भवती थी, मनुष्य के द्वारा नहीं हुई, क्योंकि उसमें पाप का स्वभाव जाने का सवाल नहीं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह को एक पवित्र पुत्र या मेमना के समान देखते हैं, जिसमें कोई दाग धब्बा पाप का कोई स्वभाव नहीं था। ठीक है, तो इसलिए उसे पवित्र आत्मा के द्वारा गर्भवती पाया गया। पवित्र आत्मा मतलब पवित्रता से। ठीक है, और उसने वो पुत्र जनी और उस, उन लोगों ने उसका नाम क्या रखा? यीशु। अब यीशु का मतलब क्या है? जैसे कि आप देख रहे हैं इस पिक्चर में भी यीशु नाम लिखा। यीशु का मतलब उद्धार देने वाला, हमारे पापों से छुटकारा करने वाला, हमारे पापों से आ, दूर करने वाला, उद्धार करने वाला, ये उसके नाम का मतलब है। तो हम जब देखते हैं इस क्रिसमस के समय जब ऐसी बात आती है तो क्यों जन्म हुआ प्रभु यीशु मसीह का? प्रश्न ये उठता है। कई लोग पूछते हैं कि भाई ऐसी क्या विशेष बात प्रभु यीशु मसीह में हम देखते हैं कि उसका जन्म बड़े विशेष रूप से 2000 वर्ष पूर्व हुआ और आज भी 2000 वर्ष पूर्व बाद भी लोग उस जन्मदिन को मनाते हैं। मेरे ख्याल में और दूसरे कोई जन्मदिन नहीं मनाता जो 2000 वर्ष पूर्व हुआ, सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के बारे में। ठीक है, तो इस बात को आपको बताना होगा कि यीशु मसीह का जन्म इसलिए हुआ कि वो पाप के लिए अपना बलिदान दे क्रूस पर, क्योंकि पाप की मजदूरी मृत्यु है, पाप की मजदूरी मौत है। और वो मौत, वो मृत्यु जो आपको, मुझको और मानव जाति को सहनी थी, वो प्रभु यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले लिया। क्रूस की मौत उसने सही और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, जिसे हम ईस्टर के रूप में मनाते हैं। आपने जरूर सुना होगा, ईस्टर कभी अप्रैल या मई के महीने के बीच में आता है। और ईस्टर जो है वो इस बात के लिए मनाया जाता है कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। तो तीन विशेष त्योहार जो हैं वो विश्वासी लोग, क्रिश्चियन लोग मनाते हैं। पहला है क्रिसमस, जिसमें प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ। दूसरा है गुड फ्राइडे, जिसमें प्रभु यीशु मसीह ने अपने प्राण की आहुति, अपने प्राण का बलिदान किया हमारे पापों के लिए। और तीसरा ईस्टर, जो प्रभु यीशु मसीह के जी उठने के बारे में बताता है। ठीक है, और अब वो स्वर्ग में और एक दिन हमें लेने के लिए आएगा। हमें मतलब जो उसके पुत्र और पुत्रियां हैं। तो जब हम क्रिसमस की बात करते हैं तो हमें ये सब ध्यान में रखना पड़ेगा कि हमें गुड फ्राइडे की बात भी करनी पड़ेगी। हम्म? और अगर हम गुड फ्राइडे की बात करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के बलिदान वाली बात, तो फिर हमें ईस्टर की बात भी करनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी, क्योंकि ये तीनों त्योहार, तीनों विशेष दिन एक साथ जुड़े हुए हैं, है ना। अगर हम क्रिसमस बोले तो गुड फ्राइडे भी है, और गुड फ्राइडे है तो ईस्टर भी है।
तो इन सब का कहने का तात्पर्य यह है मेरे मित्रों, मेरे भाई बहनों, कि प्रभु यीशु मसीह सिर्फ केक के लिए नहीं आए कि भाई केक खाओ और खूब खुशियां मनाओ, डांस पार्टी करो। कुछ लोग पी पा लेते हैं, बहुत गंदी बात है। यीशु मसीह इसलिए सब चीजों के लिए ये नहीं आए। अच्छा खाना, चलो खुशी की बात है, अच्छे कपड़े और एक दूसरे को विश करना वो भी अच्छी बात है, शॉपिंग करना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन इन सबों के ऊपर जो विशेष कारण है क्रिसमस का, वो हमें नहीं भूलना है। और वो ये है कि यीशु मसीह का जन्म इसलिए हुआ कि वो हमारे और आपके, मेरे और आपके पापों के लिए बलिदान हो जाए। ये उसका प्रेम है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। अब देखिए ना, जो वर्ड यहां पर दिखा हुआ है, आपको दिख रहा है यीशु। यीशु का मतलब क्या है? उद्धारकर्ता, जो हमारे पापों से हमें छुटकारा देता है। अब प्रश्न ही उठता है, भाई आपका उद्धार हुआ है? क्या आपने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया है? क्या सचमुच में आप प्रभु यीशु मसीह के क्रिसमस का जो असली मैसेज है, असली बात है जिसके लिए प्रभु यीशु मसीह आए, क्या उसको आप समझते हैं? मैंने ये बात समझी कई साल पहले और मैंने प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दे दिया। और 25 दिसंबर जो है, इसी के प्रभु यीशु मसीह के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। अब प्रश्न ये उठता है मेरे प्रियो कि क्या ये क्रिसमस आपके लिए आशीष का कारण ठहरेगा जब आप क्रिसमस मनाते हैं? आप ये प्रश्न पूछिए, क्या यीशु मसीह मेरे दिल में जन्मा है, मेरे व्यक्तित्व में है? तब तो वो सही खुशी होगी, सही आनंद होगा, सही सेलिब्रेशन होगा जब मेरे और आपके पाप क्षमा हो जाएंगे और हम स्वर्ग की ओर चलते चले जाएंगे। नहीं तो हम नरक की ओर जाएंगे। पापी दशा में हम नरक की ओर जा रहे हैं। जी हां। लेकिन यदि हम इस प्रभु यीशु मसीह को हम अपने जीवन में अंगीकार करें, प्रभु यीशु मसीह से माफी मांगे अपने पापों के लिए, पश्चाताप करें और विश्वास करें कि यीशु मसीह ही मेरे जीवन का उद्धार करता है, मेरे पापों को क्षमा करेगा, तो गारंटी है परमेश्वर के वचन के आधार पर आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा जाएगा, आप और आप स्वर्ग के निवासी होंगे। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये बाइबल जो परमेश्वर का वचन, इसीलिए उसका नाम क्या रखा गया था? यीशु।
जो उद्धारकर्ता को दर्शाता, उसका नाम का मतलब, जैसे कि आपके नाम का मतलब होगा, मेरे नाम का मतलब है, वैसे ही प्रभु यीशु मसीह के नाम का भी क्या है, मतलब है। तो क्या आपने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया? ग्रहण करिए, कहिए प्रभु मेरे जीवन में आ, मैं बच्चे के समान तुझ पर विश्वास करती हूं, करता हूं, मेरे पापों को क्षमा कर, मुझे पाप के दलदल से निकाल, मुझे पाप के स्वभाव से दूर कर, अपने लहू से, अपने खून से मुझे धो डाल। प्रियो, ये सबसे बड़ा गुड न्यूज, शुभ संदेश आपके लिए 2000 साल बाद, जब हम आज मना रहे हैं 2021, है ना। फिर हमारे कुछ भाई बहनें जो विश्वासी हैं, जो इस वचन को सुन रहे हैं, आपका ये कर्तव्य होता है कि आप इस सुसमाचार को, इस क्रिसमस को दूसरों को सुनाएं। आपके नेबर्स हैं, पड़ोसी हैं, आपके रिलेटिव्स हैं, दोस्त यार हैं, कोलीग्स हैं जो आपके साथ काम करते हैं, स्टूडेंट फ्रेंड हैं, जो भी हो, जो आज तक प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानते हैं, ये आप सब विश्वासियों का काम है कि इस शुभ संदेश को दूसरों को सुनाएं, चाहे वो व्यक्तिगत रूप से हो या मीटिंग के द्वारा हो। घर में एक छोटा सा प्रोग्राम अरेंज करिए, अपने दोस्तों को बुलाइए चाय पानी के लिए, और फिर उनसे कहिए आपको पता है क्रिसमस का मतलब क्या है। आप देखिए, कुछ गाने के बाद प्रभु यीशु मसीह की उद्धारकर्ता के बारे में बताइए। इस तरह से आप क्या कर रहे हैं, शुभ संदेश दूसरों को दे रहे हैं। और वो आ, क्या आप नहीं चाहते आपके लोग, समाज के लोग, हमारे पड़ोसी, हमारे रिलेटिव, रिश्तेदार प्रभु के पास आए और अनंत जीवन का अनुभव करें स्वर्ग में? मैं नहीं सोचता हूं कि आप चाहते होंगे कि कोई नरक जाए, नहीं। हम सबों को, सब्जी वाला है, दूध वाला है, आपके यहाँ का अगर कोई काम करने आता है वो, और परचून की दुकान है, अरे साहब ढेर सारे लोग हैं, जितने आपके कॉन्टेक्ट्स में आते हैं कम से कम ये जरूर बताइए क्रिसमस का मतलब क्या है। और मैं एक और बात आपको बताऊं कि इन दिनों में आप कैलेंडर भी दे सकते हैं। आजकल क्रिश्चियन कैलेंडर, मसीह कैलेंडर अवेलेबल है, आप खरीद सकते हैं, तीस चालीस पचास रुपए का है, और उसमें बाइबल वर्सेस पाए जाते हैं, ठीक है, बाइबल के पद पाए जाते हैं, बड़े अक्षरों में, छोटे अक्षरों में, हर डेट के बाद। आप लोगों को दीजिए फ्री में, बोलिए भाई साहब हैप्पी न्यू ईयर, और बोलिए इसमें परमेश्वर का वचन है, आप जरूर पढ़िए। क्या पता कोई परमेश्वर के वचन को पढ़ करके अपना जीवन प्रभु को दे, आपको पता भी नहीं रहेगा, है ना। तो इस प्रकार से आप शुभ संदेश दूसरों तक पहुंचा रहे हैं। तो जरूर आप में से जितने लोग सुन रहे हैं, एक एक अच्छा वाला कैलेंडर, सस्ता वाला नहीं, दस पंद्रह रुपए वाला, चालीस पचास रुपए वाला कैलेंडर आपको मिल जाएगा ओ एम से, या और भी क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशन है जो छापते हैं कैलेंडर, मसीह कैलेंडर।
जिसमें बाइबल के पद पाए जाते हैं, दूसरों को दीजिए, शेयर करिए, गुड न्यूज़ दूसरों को बताइए। जी हाँ, जो चरवाहे थे उन्होंने दूसरों को बताया, ज्योतिषी थे उन्होंने भी दूसरों को बताया। प्रभु यीशु मसीह ने कहा जा करके पूरे जगत में सुसमाचार का प्रचार करो, और ये बड़ा अच्छा मौका, कोई आपका विरोध भी नहीं करेगा, मैं जहाँ तक सोचता हूँ, क्योंकि ये क्रिसमस ऐसा समय है जब लोग, सब लोग सुनते हैं। सो केक और गिफ्ट्स और खाना पीना वो ठीक है अपनी जगह, लेकिन वो असली चीज नहीं, असली चीज है द ग्रेटेस्ट गिफ्ट, सबसे बड़ा जो इनाम आप दूसरों को दे सकते हैं वो है प्रभु यीशु मसीह का शुभ संदेश आप दूसरों को भी सुनाएँ। सो ये क्रिसमस जो है एक आ, प्रभु को महिमा लाने वाला क्रिसमस हो। एंजॉय करिए, बिल्कुल एंजॉय करिए, परमेश्वर चाहता है आप खुश रहें सब लोगों के साथ और एंजॉय करें, लेकिन यीशु मसीह का शुभ संदेश दूसरों को सुनाना ना भूले, क्योंकि यही एक मौका है जब हम दूसरों को परमेश्वर के बारे में बता सकते हैं। और कैलेंडर को ना भूलिए भाई, हाँ आज ही जाकर के कैलेंडर खरीद लीजिए और दूसरों को नए साल के विश के साथ ये कैलेंडर दीजिए, ताकि वे भी परमेश्वर का वचन सुने और उनके लिए आप प्रार्थना भी कर सकते हैं। परमेश्वर आपको इस कार्य में और भी आशीष दे।